एक शहर में एक लड़का रहता था, अपार्टमेंट में एक फ्लैट लेके। तो जो उस अपार्टमेंट को देख रेख करने के लिए जिस व्यक्ति को रखा गया था, उस, उससे उस लड़के की मित्रता हो गई, दोस्ती हो गई। वो लड़का अकेले फ्लैट में रहता था। तो लड़का जब भी कभी बाज़ार जाता, सब्जी मंडी तो जब वो मंडी से दो ढाई किलो कोई भी सामान ले आता, पाँच किलो, ढाई किलो तो जैसे मूली ले आता ढाई किलो तो उस व्यक्ति को मित्रता थी तो मूली उनको पसंद थी तो उनको कुछ मूली दे दिया करता था। और लड़के को भी काफ़ी मूली पसंद थी। तो ऐसे ही तीन चार महीने चलते रहा और मूली का रेट सस्ता ही रहा, दस रुपये में ढाई किलो, बीस रुपये में ढाई किलो, यही रहा। लेकिन बाद में मूली का रेट साठ रुपया किलो हो गया। अब वो जो मूली लाता था लड़का, आधा किलो ले आता था, आधा किलो में तीन मूली ही चढ़ती थी। अब तीन मूली पे दो मूली उनको दे दे, एक मूली दे दे तो बचा कितना? तो समस्या होने लगी। और लड़का जब भी सब्जी लेके आता तो उन व्यक्ति को इच्छा रहती, वो पूछते कि क्या लाए हो, मूली लाए हो क्या? मना भी नहीं कर सकते तो, तो लड़का जो है बच बचा के जाने लगा कि ऐसा ना हो कि वो रास्ते में मिल जाए, तो बचने का प्रयास करने लगा। तो आज हम लोग बात करेंगे दहेज प्रथा पे, ये कहानी उसी से जुड़ी है, बाद में बताएंगे, क्योंकि ट्विटर पे आज दहेज मुक्त भारत ट्रेंड कर रहा है और उसको ट्रेंड करा रहे हैं राम रहीम के जो भक्त हैं, जो उनके फॉलोवर हैं, वो लोग करा रहे हैं। ट्रेंड कोई भी करा सकता है ट्विटर पे, जैसे कि कुछ दिन पहले भगवान कौन है ट्रेंड हो रहा था और रामपाल के, जो हरियाणा के ही रामपाल थे जिनको गिरफ्तार किया गया, उनके भक्त ही ट्रेंड करा रहे थे और वो भगवान जो है बता रहे थे कि कबीर को भगवान बता रहे थे। तो हम लोग दहेज की बात कर रहे हैं तो बात करते हैं कि जो भारत की जो पौराणिक कथाएं हैं, जो भारत का इतिहास है, उसमें दहेज का कितना महत्व है, क्या महिमा है। सबसे पहले बात करेंगे रामायण की। रामायण में जब श्री श्री राम जी की और सीता जी का विवाह होता है तो जो जनक जी होते हैं वो दहेज में दस हज़ार हाथी, घोड़े, आभूषण, कई लाख गाय, सजी धजी कामधेनु सी सुंदर गाय दहेज में देते हैं, क्योंकि उनके पास उतना था। और फिर उसके बाद जब दशरथ जी लेके जाते हैं उस दहेज को, अयोध्या पहुंचते हैं, तो उनसे भी जो जो मांगता है, जो जो इच्छा करता है वो उसको दे देते हैं और फिर जो बच जाता है वो अपने कोषागार में रख लेते हैं। तो एक वर्णन यहाँ पे है और दहेज को बड़े अच्छे से चित्रित किया गया है। दूसरा, एक बार जब रावण से उसके ससुर कुछ मांगने की चेष्टा करते हैं कि हमको आपसे कुछ चाहिए, तो रावण को पता था कि वो मांगने क्या वाले हैं। वो यही मांगने वाले थे कि सीता को छोड़ दो, उनको राम को सौंप दो। तो रावण उनको बात पूरा कहने ही नहीं देता और पहले ही कहता है कि जो लड़की पक्ष वाले होते हैं वो एक बार लड़की का विवाह कर देते हैं तो कभी कुछ मांगते नहीं, सदा देते ही रहते हैं।
तो ये रावण कहता है। तो भारतीय संस्कृति में दहेज का यही रहा है कि लड़की पक्ष वाले हमेशा देते रहते हैं। तो इसके पीछे क्या कारण हो सकता है कि दहेज लड़की वाले ही देते हैं? तो कारण ये समझ में आता है कि जो भारत जो है हमेशा से ही एक कृषि प्रधान देश रहा है। वहाँ पे कृषि की अधिकता रही है, अधिकतर लोग कृषि में ही जीवन यापन करते हैं और भी व्यवसाय होते थे, लेकिन अधिकतर कृषक ही हुआ करते थे और अभी भी भारत में है, कम हो रहे हैं, लेकिन काफ़ी समय तक कृषक ही रहा है। तो होता यह था कि जैसे लड़की का विवाह हो गया तो जो ज़मीन है संपत्ति वही होती थी जो भूमि है और भूमि से जो अनाज उत्पन्न होगा वही संपत्ति है, बाकी ज़्यादा आवश्यकता उस समय के लोगों को तो थी नहीं। तो उस भूमि को लड़की का विवाह हो गया चालीस किलोमीटर दूर, सौ किलोमीटर दूर तो लड़की को भूमि में अधिकार तो दिया नहीं जा सकता, वो भूमि लेके करेगी क्या? या उसके पति को भी उनके परि, जो लड़की के जो परिवार है वो वहाँ पे आके उस भूमि यदि लड़की को दे दिया जाता है, क्योंकि उसका भी एक अधिकार रहता है, हिस्सा है वो भी उस परिवार का, तो वो उसको वो मैनेज नहीं कर पाएंगे उस पर खेती चालीस किलोमीटर सौ किलोमीटर दूर से आना। तो होता यह था कि जब शादी हो रही है तो उसी समय दहेज दे दिया जाता था। और फिर कई सारे ऐसे त्यौहार भी बनाए गए हैं कि लड़की के यहाँ जब भी फसल हो पहुँचाया जाए, जैसे रक्षाबंधन का त्यौहार अगस्त सितंबर में आता है तो चावल की फसल होती है। उसी तरह मकर संक्रांति है, उसमें भी लड़की को भेजा जाता है जो उपज होती है। और फिर एक भैया दूज वगैरह होते हैं, होली में भी लड़की जो है, तो इसी तरह होली में लड़की घर आती है, अक्सर पहला होली नहीं मनाते हैं ससुराल में। तो इस तरह का संबंध चलते रहता है कि जो जो ज़मीन है, भूमि है, वो भाई और पिता के पास ही रहे, वो उस पर खेती करे और लड़की को भी उसका अधिकार उसमें मिल जाता है। क्योंकि कोई भी लड़की नहीं चाहेगी कि उसके भाई की, पिता की भूमि में यदि वो ज़मीन ले भी लेंगे, मान लीजिए दे भी दिया जाए, तो वो उसको बेच देगी। और तो कोई भी नहीं चाहेगा कि जो हम, जहाँ पे हम खेले पले बड़े हैं उसको बेच दिया जाए। तो ये मान्यता रही है दहेज की। और एक ये भी रहता है कि लड़की जब नए नए घर जाती है तो उसको एक असुरक्षा की भावना रहती है, या फिर उसको ये रहता है कि कहाँ पे आए हैं, तो उसको कुछ चाहिए कि अपना रहे तो कुछ दिन सेटल होने में समय लगता है। जैसे सीता जी जब राम जी के यहाँ गई तो उनके साथ कई सारी दास दासियाँ भी गई जो कि सीता जी की विश्वस्त थी, जिनसे उनको स्नेह था। तो वो राजाओं की बात है, लेकिन जो राजा नहीं है, छोटे लोग हैं, वो लोग तो आ, कुछ ऐसी चीज़ें जैसे गाय दहेज में दिया करते थे, तो गाय में जैसे गाय घर की गाय है, उनके साथ पले बढ़े हैं काफ़ी समय से, तो दहेज में जाएगी तो वो प्रेम रहेगा, कोई तो लगेगा कि हाँ कोई तो घर का है, वो मायका छूट गया तो वो गाय से ही प्रेम। तो इस प्रकार का दहेज का सिस्टम रहा है। तो दहेज जो है बेकार कहाँ पे हो गया, दहेज जब स्टेटस सिंबल बन गया तो दहेज खराब हो गया। जैसे आप देखते होंगे समाज में ही कि बगल वाले के लड़के को दहेज में कार मिली, तो फिर ये लगता है कि हमारे लड़के को नहीं मिलेगी तो उसका स्टेटस कम हो जाएगा कि आ, कि मतलब उससे कम योग्य हमारा लड़का है क्या।
तो मान लीजिए बगल वाले को कार मिली तो फिर अब यहाँ तक भी हो जाता है कि चलिए हमको भी आप कार दे दीजिए, नहीं तो लोग समाज क्या कहेंगे, भले ही आप इनिशियल पेमेंट कर दीजिएगा, हम किस्त भरते रहेंगे। तो ये जब स्टेटस सिंबल से जुड़ गया तो इसमें खराबी आई। जैसे वो हमने मूली वाला बताया कि वो तो प्रेम भाव से जो दिया जा रहा था और जो लड़की को दिया जा रहा था उसकी भी सुरक्षा की बात है कि उसको भी ठीक लगे, एक मतलब अपनापन रहे, फिर बाद में सेटल हो जाएगी तो उसका अपना परिवार हो जाएगा। तो फिर धीरे धीरे चीज़ें ख़राब होती गई। तो ऐसे ही दहेज प्रथा भी एक बहुत ही अच्छा व्यवस्था था, एक अच्छा सिस्टम था। हर कोई माता पिता चाहता है कि अपने लड़की को कुछ दे के जाएं, लड़की भी चाहती हैं कि कुछ दिया रहे, कुछ मूल्यवान, कुछ घर का। तो एक बहुत अच्छी व्यवस्था है। लेकिन जिस तरह से अब इसका ये हो गया, शादी करने से पहले दहेज ही आ जाता है कि दहेज इतना देंगे तभी विवाह करेंगे, तो यहाँ से चीज़ें गलत हो गई। और दहेज मुक्त भारत जो चल रहा है वो अच्छी बात है, होना भी चाहिए। और ऐसा भी नहीं है कि केवल हिंदू समाज में ही दहेज चलता है, मुसलमानों में भी दहेज प्रथा है। अभी दो दिन पहले एक न्यूज़पेपर में अमर उजाला में आया था कि दहेज नहीं लड़की लेके आई थी तो पंचायत बुलाई गई, मारपीट करते थे उसके घर वाले, तो पंचायत में ही तीन तलाक दे दिया। तो चीज़ें इस तरह से ख़राब हो गई हैं, समय के साथ अच्छी चीज़ भी ख़राब हो जाती है। दहेज प्रथा भी उसमें से एक है। इसको उसी उसी भाव में रहना चाहिए कि खुशी खुशी राजा जनक जितनी क्षमता है तो दे, जिसकी जितनी क्षमता है वैसा होना चाहिए। आप देखते रहिए Pyara BHARAT. धन्यवाद।